प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे अरस्तु ने राजनीति विज्ञान को सर्वोच्च विज्ञान या परम विद्या की संज्ञा क्यों दी है। जैसा कि हमने यहाँ नोट किया है, राजनीति विज्ञान सर्वोच्च विज्ञान या परम विद्या, सर्वोच्च विज्ञान master science या परम विद्या master art. मतलब मूल बात यहाँ ये है कि जिस विषय का हम अध्ययन कर रहे हैं, किसका अध्ययन कर रहे हैं हम? Political science का। तो आज हम जैसे कभी-कभी जब एमए के विद्यार्थी से पूछते हैं कि बेटा आपका जो विषय है, इस विषय के प्रति आपका दृष्टिकोण क्या है, तो उनका जवाब होता है सर हम तो पॉलिटिकल से, बस इतना ही बोलेंगे, पॉलिटिकल से समय पास करने के लिए एमए कर रहे हैं। अब ज़रा देखिएगा, अब बीए के विद्यार्थी से पूछता हूँ मैं, बेटा आपके पास क्या-क्या सब्जेक्ट है, तो जवाब होता है हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, मतलब पॉलिटिकल। और पॉलिटिकल साइंस का जब नाम लेते, पूरा नाम भी नहीं लेते, इतना ही बोलते पॉलिटिकल। और जब पॉलिटिकल शब्द का प्रयोग करते तो वो ऐसी दबी हुई आवाज़ में बोलते हैं पॉलिटिकल, जैसे कि सब कुछ चुरा लिया हो उनका। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि राजनीति विज्ञान को आप कोई विषय नहीं मानते हैं। हुँ? तो ये आपका जो भ्रम है, इस भ्रम को दूर करने के लिए आज हम राजनीति विज्ञान के पिता, राजनीति विज्ञान के जनक अरस्तु ने राजनीति विज्ञान को अपनी पुस्तक पॉलिटिक्स में सर्वोच्च विज्ञान, सुप्रीम साइंस या परम विद्या master art की संज्ञा दी है। अब आप देखिएगा, राजनीति विज्ञान के जो जनक हैं वो कहते हैं कि राजनीति विज्ञान, political science is a supreme science, political science is a master art. तो राजनीति विज्ञान के जनक तो इसको कह रहे हैं कि राजनीति विज्ञान, राजनीति शास्त्र एक सर्वोच्च विज्ञान है, एक परम विद्या है, सर्वोच्च विद्या है। और आज हम इस विषय को दबी हुई आवाज़ में बोलते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आपसे पूछा जाता है कि आपके पास क्या-क्या विषय हैं स्नातक स्तर में, तो आप बोलेंगे political science, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, जो भी है। एमए किससे कर रहे हैं, जवाब मिलना चाहिए Political science. साथ में बोलें आप master science, master art. क्यों? क्योंकि अरस्तु ने राजनीति विज्ञान को master science, master art की संज्ञा दी है। अरस्तु ने राजनीति विज्ञान को सर्वोच्च विज्ञान, परम विद्या की संज्ञा दी है। अब इसे परम विद्या क्यों कहा है, ये परम विद्या क्यों है, इस बात को हमें समझना है। और वैसे भी प्लेटो को हमने संपूर्ण रूप में समझा दिया है। आज से वैसे भी हमें अरस्तु की शुरुआत करनी थी, लेकिन अरस्तु का जीवन परिचय, अरस्तु की रचनाएं बताएं उससे पहले हमने ये सोचा कि सबसे पहले हम आपको यही बात बता दें कि राजनीति विज्ञान विषय आखिर है क्या। राजनीति विज्ञान को हम आज जब अध्ययन करते हैं, मैंने यहाँ तक देखा है महाविद्यालयों के अंतर्गत कुछ विद्यार्थियों के मुख से ये भी सुना है, राजनीति विज्ञान का भी कोई पढ़ना है क्या, ये भी कोई विषय है। मैंने यहाँ तक देखा है कुछ प्रवक्ता हैं वो भी ये बोल देते हैं, इस विषय के नहीं दूसरे विषय के, राजनीति विज्ञान में क्या है, राजनीति विज्ञान में तो बस कार्ल मार्क्स को पढ़ लो और जो है राज्य के बारे में थोड़ा बहुत देख लो, सरकार के अंग देख लो, तीन अंग होते हैं, बोले ये राजनीति विज्ञान। इसका मतलब ये हुआ कि उन्हें राजनीति विज्ञान का ज्ञान है ही नहीं। भले ही मैं ये कहूँगा वो राजनीति विज्ञान के विद्यार्थी हो या अन्य विषयों के प्रवक्ता हो, जो राजनीति विज्ञान के बारे में इस तरह की धारणा दृष्टिकोण रखते हैं, इसका मतलब उनको राजनीति विज्ञान विषय का ज्ञान नहीं है। राजनीति विज्ञान के जनक अरस्तु, इन्होंने केवल राजनीति विज्ञान पे थोड़ी ना लिखा है, इन्होंने सब विषयों के बारे में लिखा है, सब विषयों के बारे में। वास्तविक रूप में देखा जाए तो अरस्तु को, अरस्तु के घर को पाठक का घर कहा जाता था। अरस्तु ने कोई विषय नहीं छोड़ा जिसके ऊपर नहीं लिखा, और उसके बावजूद भी अरस्तु ने कहा कि राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान है। क्यों? क्योंकि अन्य जितने भी विज्ञान हैं, जैसे आप अर्थशास्त्र को ले सकते हैं, भूगोल को ले सकते हैं, सैन्य विज्ञान को ले सकते हैं, अन्य जितने भी विज्ञान हैं, जितने भी शास्त्र हैं, वो सब राजनीति विज्ञान के सदजीवन रूपी साध्य की प्राप्ति के लिए केवल साधन है। सदजीवन, गुड लाइफ, राजनीति विज्ञान का साध्य है अच्छे जीवन की प्राप्ति। समझना है बेटा आज आपको, राजनीति विज्ञान का साध्य क्या है, राजनीति विज्ञान का ध्येय क्या है, राजनीति विज्ञान का लक्ष्य क्या बता रहे हैं अरस्तु? सदजीवन की प्राप्ति, गुड लाइफ की प्राप्ति, अच्छे जीवन की प्राप्ति। और अच्छे जीवन की प्राप्ति के लिए अन्य जितने भी विषय हैं, अन्य जितने विज्ञान हैं, वो सब साधन है, साध्य है अच्छे जीवन की प्राप्ति। और इस अच्छे जीवन की प्राप्ति राजनीति विज्ञान के द्वारा कराई जाती है। जैसा कि स्वयं अरस्तु ने कहा है कि राज्य का जन्म जीवन के लिए हुआ है और सदजीवन की प्राप्ति के लिए, अच्छे जीवन की प्राप्ति के लिए अस्तित्व में बना हुआ है। इसका मतलब राजनीति शास्त्र, राजनीति विज्ञान अपने आप में एक साध्य है और इसका साध्य है सदजीवन की प्राप्ति, गुड लाइफ की प्राप्ति, अच्छे जीवन की प्राप्ति। और अन्य सब विषय इस सदजीवन की प्राप्ति के साधन है, इस अच्छे जीवन की प्राप्ति के साधन है, इस गुड लाइफ की प्राप्ति के साधन है, सब विषय। और साध्य है क्या? सदजीवन की प्राप्ति। और ये साध्य किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? राजनीति विज्ञान के द्वारा, राजनीति शास्त्र के द्वारा। इसलिए इसलिए अरस्तु ने राजनीति विज्ञान को, इसलिए अरस्तु ने राजनीति विज्ञान को साध्य बताया है, जबकि अन्य सभी विज्ञानों को, अन्य सभी विषयों को साधन बताया है। ये बात आपको अच्छे से समझनी है और इसके लिए मैंने यहाँ एक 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 मूल जो बात है सब नोट कर दिए, बिंदु रूप में इसको समझते चलेंगे। मूल बात तो समझ गए ना, राजनीति विज्ञान का साध्य क्या है? सजीवन की प्राप्ति। सजीवन मतलब गुड लाइफ, अच्छा जीवन, अच्छे जीवन की प्राप्ति। और अच्छे जीवन की प्राप्ति के लिए अन्य जितने भी जो विज्ञान है वो सब साधन बन जाते हैं, साध्य तो केवल राजनीति विज्ञान। इसलिए हम दृढ़ विश्वास से कह सकते हैं political science is a supreme science, political science is a master art. राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान है, राजनीति विज्ञान एक परम विद्या है और ऐसे विषय को हमें गंभीरता से समझना ही चाहिए। तो आज हम केवल ये बताएंगे कि परम विद्या, सर्वोच्च विज्ञान, राजनीति विज्ञान को, राजनीति शास्त्र को अरस्तु ने क्यों कहा है। और कल का हमारा जो लेक्चर होगा वो अरस्तु के जीवन के बारे में, उसकी रचनाओं के बारे में होगा। हम आज से अरस्तु की शुरुआत कर रहे हैं। तो नोट करो आप, राजनीति विज्ञान, सर्वोच्च विज्ञान मतलब master science या परम विद्या मतलब master art, lecture number 49। Yes, अब, अब करें शुरुआत। पॉइंट नंबर वन, बेटा इसमें मैंने वो सारी बातें नोट कर दी हैं जिनको समझने के बाद में अगर आपसे कोई पूछेगा कि आपके पास क्या-क्या सब्जेक्ट है बीए में, स्नातक में, तो आप सबसे पहले बोलेंगे Political science. और मैं तो कहूँ Political science मत बोलिएगा, आप बोलेंगे master science, master art, कि हमारे पास सर्वोच्च विज्ञान है, परम विद्या है। उसके बाद में दो विषय जो और हैं उनके नाम लेंगे। और आपसे कोई पूछे आप एमए किससे कर रहे हैं, स्नातकोत्तर स्तर की पढ़ाई किस में कर रहे हैं, तो आपका जवाब होना चाहिए master science, master art. जब हम स्वयं ही अपनी कदर नहीं करेंगे तो दूसरा कौन कदर करेगा? इसलिए, इसलिए ये टॉपिक मैं गंभीरता से समझाऊंगा आपको। पॉइंट नंबर वन अब समझते चलें बेटा। अरस्तु से पहले सारा ज्ञान दर्शन शास्त्र के विचार क्षेत्र में आता था। मतलब अरस्तु से पहले यदि हम देखें तो हमने अध्ययन किया है प्लेटो का, तो प्लेटो ने वास्तविक रूप में जो अपनी रिपब्लिक लिखी है, रिपब्लिक के अंतर्गत सारे विषयों का उल्लेख किया है और उसका किसी भी रूप में पृथक्करण नहीं किया है। जबकि अरस्तु ने ज्ञान विज्ञान का सबसे पहले वर्गीकरण किया। इन्होंने अर्थात अरस्तु ने राजनीति शास्त्र को नीति शास्त्र से सबसे पहले अलग किया। मतलब वास्तविक रूप में देखा जाए तो अरस्तु ने ज्ञान विज्ञान का वर्गीकरण किया, ज्ञान विज्ञान को बिल्कुल पृथक पृथक अलग अलग रूप में समझाया। अतः ये कहा जा सकता है कि ज्ञान विज्ञान का पृथक्करण सबसे पहले किसने किया? अरस्तु ने। जबकि अरस्तु के जो गुरु हैं प्लेटो, प्लेटो ने राजनीति शास्त्र, नीति शास्त्र, अन्य शास्त्रों को एक ही माना है, उनका वर्गीकरण नहीं किया। इसलिए दर्शन शास्त्र के विचार क्षेत्र में ही सारा ज्ञान आता था अरस्तु से पहले, जैसा कि प्लेटो की रिपब्लिक में आप देख सकते हैं। परंतु अरस्तु जो कि राजनीति विज्ञान के जनक है, इन्होंने ज्ञान विज्ञान का वर्गीकरण किया। और जो प्लेटो हैं वो राजनीति दर्शन के जनक हैं, राजनीति सिद्धांत के जनक हैं। एक पॉइंट। नंबर दो, अरस्तु की जो रचना है पॉलिटिक्स, विश्व प्रसिद्ध रचना है। पॉलिटिक्स में राजनीतिक समस्याओं का विवेचन किया इन्होंने। इसी के साथ में इनकी रचना है एथिक्स मतलब नीति शास्त्र और रिटोरिक मतलब अलंकार शास्त्र। एथिक्स एवं रिटोरिक में भी इन्होंने राजनीति, न्याय, कानून, साम्य, इक्विटी, साम्य, संविधानों का वर्गीकरण किया है। इसका मतलब यह है कि पॉलिटिक्स, एथिक्स और रिटोरिक के अंतर्गत इन्होंने राजनीति से संबंधित बातों की चर्चा की है। ये दोनों बिंदु आप नोट करेंगे। तीसरा है बेटा, अब समझेंगे कि राजनीति विज्ञान को या राजनीति शास्त्र को सर्वोच्च विज्ञान की संज्ञा क्यों दी, किसने? अरस्तु ने। सर्वोच्च विज्ञान की संज्ञा राजनीति विज्ञान को किसने दी है? परम विद्या की संज्ञा राजनीति विज्ञान किसने दी है? आपका जवाब होगा अरस्तु ने। आपसे पूछा जाए master science राजनीति विज्ञान किसने कहा है? अरस्तु ने। master art किसने कहा है राजनीति विज्ञान को? अरस्तु ने। तो क्यों दी है ये संज्ञा? क्योंकि इसका सरोकार मानव जीवन के साध्य से है। क्या? मानव जीवन के साध्य से है। और मानव जीवन का साध्य क्या बताया है अरस्तु ने? सदजीवन की प्राप्ति, गुड लाइफ, अच्छे जीवन की प्राप्ति, अच्छे जीवन की प्राप्ति, ये साध्य बताया है। और अन्य सब विज्ञान, अन्य सब विज्ञान साधन है, मतलब सदजीवन की प्राप्ति ये राजनीति विज्ञान का, राजनीति विज्ञान का क्या है? साध्य है। मतलब मूल बात यह है कि राजनीति विज्ञान का सरोकार मानव जीवन के साध्य से, और मानव जीवन का साध्य क्या बताया है अरस्तु ने? सदजीवन की प्राप्ति, गुड लाइफ की प्राप्ति, अच्छे जीवन की प्राप्ति। और अच्छे जीवन की प्राप्ति के लिए साधन भी तो चाहिए। अच्छे जीवन की प्राप्ति के लिए अन्य जितने भी, अन्य जितने भी विज्ञान हैं वो सब साधन बता दिए इसने, सब साधन, जबकि राजनीति विज्ञान साध्य है, इसलिए इसको सर्वोच्च विज्ञान कहा है। अब जैसे अन्य विज्ञान मिलेंगे हमें आयुर्विज्ञान, सैन्य विज्ञान, अर्थशास्त्र आदि, मतलब जितने भी विज्ञान है, जितने भी शास्त्र है, वो सब साधन है, जबकि राजनीति शास्त्र अपने आप में साध्य है। क्यों? क्योंकि राजनीति शास्त्र का जो साध्य है वो सदजीवन की प्राप्ति है, और सदजीवन की प्राप्ति अन्य सभी विज्ञान रूपी साधनों के द्वारा की जाती है। मैं एग्जाम्पल से समझाऊंगा आपको, उदाहरण भी मैं बहुत दूंगा यहाँ। चौथा बिंदु ले लेंगे आप, राजनीति विज्ञान मानव समाज के अंतर्गत विभिन्न संबंधों को नियमित करने के, करने में निर्णायक भूमिका निभाता है। अर्थात राजनीति विज्ञान के जनक अरस्तु ने कहा कि राजनीति विज्ञान मानव समाज के अंतर्गत विभिन्न संबंधों को नियमित करने में निर्णायक भूमिका निभाता है। विभिन्न संबंधों का मतलब यह है जैसे पति पत्नी है, पिता पुत्र, हम्म, स्वामी दास, हम्म, इन सब संबंधों को नियमित करने में, इन सब संबंधों को नियमित करने में राजनीति विज्ञान जो है मानव समाज के अंतर्गत निर्णायक भूमिका निभाता है। ये बात अरस्तु ने कही है। इसका मतलब सबसे सर्वोच्च हो गया ये। पांचवा है, अरस्तु ने साध्यों के श्रेणी तंत्र में अन्य सब विद्याओं के, अन्य सब विद्याओं के साध्य के अंतर्गत अंततोगत्वा राजनीति विज्ञान के साध्य में विलीन हो जाते हैं। अब जरा समझें, अरस्तु ने साध्यों का एक श्रेणी तंत्र बताया है और उस श्रेणी तंत्र के अंतर्गत राजनीति विज्ञान को सबसे सर्वोच्च माना है। अर्थात अरस्तु ने साध्यों के श्रेणी तंत्र में अन्य सभी विद्याओं के साध्य, अन्य सब विद्याओं के साध्य का मतलब अन्य सब विद्या जैसे आयुर्विज्ञान है, सैन्य विज्ञान है, अर्थशास्त्र है, आज के संदर्भ में लेंगे हम जैसे भूगोल है, है मनोविज्ञान है, समाजशास्त्र इत्यादि सारे विषय आ गए। तो अन्य सब विद्याओं के साध्य अंततोगत्वा राजनीति विज्ञान के साध्य में ही विलीन हो जाते हैं। मतलब सब विषयों के अपने अपने साध्य होते हैं भाई, आयुर्विज्ञान का अपना साध्य है, सैन्य विज्ञान का अपना साध्य है, अर्थशास्त्र का अपना साध्य है, लेकिन इन सब का जो साध्य है वो राजनीति विज्ञान रूपी साध्य में विलीन हो जाता है, क्योंकि राजनीति विज्ञान का साध्य क्या है? या सदजीवन की प्राप्ति, अच्छे जीवन की प्राप्ति। तो ये सारे के सारे विज्ञान अच्छे जीवन की प्राप्ति में ही तो सहयोग कर रहे हैं, इसलिए सारे के सारे विज्ञान राजनीति शास्त्र के सामने साधन बन जाते हैं। राजनीति शास्त्र साध्य है, क्योंकि राजनीति विज्ञान, राजनीति शास्त्र का जो लक्ष्य है, जो साध्य है, वो सदजीवन की प्राप्ति है, और अच्छे जीवन की प्राप्ति के लिए इन सभी विषयों का साधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। भले ही इनका साध्य अलग अलग है, लेकिन ये सारे के सारे साध्य राजनीति विज्ञान के साध्य में, राजनीति विज्ञान का साध्य क्या है? सदजीवन की प्राप्ति। ये सारे के सारे विज्ञानों के साध्य है राजनीति विज्ञान के साध्य में विलीन हो जाते हैं, क्योंकि राजनीति विज्ञान का साध्य अच्छे जीवन की प्राप्ति है, और सब, सब विज्ञान अच्छे जीवन की प्राप्ति के लिए तो प्रयास करते हैं। आयुर्विज्ञान भी अच्छा जीवन की प्राप्ति का प्रयास कर रहा है, सैन्य विज्ञान भी अच्छा जीवन की प्राप्ति का प्रयास करता है, अर्थशास्त्र भी अच्छे जीवन की प्राप्ति का प्रयास करता है। तो ये सारे के सारे साध्य राजनीति विज्ञान के साध्य में मिल जाते हैं। समझे आप? अब एक उदाहरण से समझेंगे इसको। वैसे मैंने दो उदाहरण दे दिए यहाँ, वन टू। पहला एग्जाम्पल, चार बिंदु हो गए यहाँ तक बेटा, पाँच, पांचवा बिंदु होगा ये। इसके बाद में दो एग्जाम्पल लेंगे इसे समझने के लिए कि भाई सारे के सारे जो विज्ञान हैं वो उनके जो साध्य हैं वो राजनीति शास्त्र के साध्य में कैसे विलीन हो जाते हैं, कैसे विलीन हो जाते हैं, समझें। जैसे व्यायाम से आनंद प्राप्त होता है, ज़रा समझना है, एक्सरसाइज, व्यायाम, व्यायाम से आनंद मिलता है कि नहीं मिलता है? मिलता है, परंतु परंतु इसकी सार्थकता स्वास्थ्य को उन्नत करने में है। मतलब व्यायाम से आनंद मिलता है, लेकिन इसकी सार्थकता किसमें? केवल आनंद में नहीं है, इसकी सार्थकता स्वास्थ्य को उन्नत करने में है। क्या? स्वास्थ्य को उन्नत करने में है और स्वास्थ्य का ध्येय सदजीवन को बढ़ावा देना है। स्वास्थ्य का ध्येय क्या है? अच्छे जीवन को बढ़ावा देना है, गुड लाइफ को बढ़ावा देना है। इसका मतलब इससे पहले जो भी विज्ञान है, जो भी ध्येय है, वो राजनीति विज्ञान के ध्येय में, राजनीति विज्ञान का ध्येय क्या है? सदजीवन की प्राप्ति, गुड लाइफ की प्राप्ति, अच्छे जीवन की प्राप्ति, अच्छे जीवन की प्राप्ति में विलीन हो जाते। तो अंतिम तो सदजीवन को बढ़ावा देना ही है। इसका मतलब सारे विज्ञान सदजीवन को ही बढ़ावा देते हैं। एक उदाहरण और लेंगे, जैसे जैसे घोड़े की लगाम बनाने की कला, घोड़ा हॉर्स, जानते ना घोड़ा, घोड़े की लगाम, घोड़े की लगाम जो कि उनके यहाँ मतलब मुख से बांधी जाती है, घोड़े की लगाम बनाने की कला घुड़सवारी की कुशलता बढ़ाकर सार्थक होती है। जरा समझे, घोड़े की लगाम बनाने की कला घुड़सवारी की कुशलता बढ़ाकर सार्थक होती है, ठीक है। घुड़सवारी की सार्थकता रणभूमि में शौर्य दिखाने में है। क्या है? घुड़सवारी की सार्थकता किसमें है? रणभूमि में, युद्ध क्षेत्र में शौर्य, शौर्य साहस दिखाने में है। और इसका ध्येय, साहस दिखाने का ध्येय युद्ध में विजय प्राप्त करना है। इसका ध्येय क्या है? साहस दिखाने का ध्येय क्या है? रण क्षेत्र में साहस दिखाने का ध्येय क्या है? युद्ध क्षेत्र में विजय प्राप्त करना। और युद्ध क्षेत्र में विजय प्राप्त करना है तो इस विषय का उद्देश्य, इस विषय का उद्देश्य या ध्येय राज्य का गौरव बढ़ाना है। जरा ध्यान दें, अब युद्ध में विजय प्राप्त करना, तो युद्ध में विजय प्राप्त करना इस विषय का ध्येय क्या है? युद्ध में, युद्ध में विजय प्राप्त करने का ध्येय क्या है? राज्य का गौरव बढ़ाना। मतलब युद्ध में विजय प्राप्त करना, इसका भी तो ध्येय है क्या? राज्य का गौरव बढ़ाना। और राज्य का गौरव बढ़ाना जो कि राजनीति शास्त्र का विषय है। राज्य का गौरव बढ़ाना किसका विषय है? राजनीति विज्ञान का, राजनीति शास्त्र का। इसका मतलब ये सारे के सारे जो साधन है वो राजनीति शास्त्र रूपी साध्य अर्थात सदजीवन की प्राप्ति के साधन बन जाते हैं। और राजनीति शास्त्र का साध्य क्या है? अच्छे जीवन की प्राप्ति, सदजीवन की प्राप्ति। अब अगला बिंदु लेते हैं हम, पांच बिंदु हो गए, छठा लेंगे। छठा बिंदु है सत्ता का राज्य या शासन संचालन में जैसे प्रयोग किया जाता है वह स्वामी, वह स्वामी पत्नी संतान के ऊपर पिता की सत्ता से अलग है। मतलब जैसे स्वामी दास के ऊपर जिस सत्ता का प्रयोग करता है, पति पत्नी के ऊपर जिस सत्ता का प्रयोग करता है, समझें, दास के ऊपर स्वामी सत्ता का प्रयोग करता है, पत्नी के ऊपर पति सत्ता का प्रयोग करता है, संतान के ऊपर पिता की सत्ता का प्रयोग किया जाता है, लेकिन पिता की सत्ता से ये अलग है। भाई जैसे दास के ऊपर स्वामी सत्ता का प्रयोग करता है, पत्नी के ऊपर पति सत्ता का प्रयोग करता है, संतान के ऊपर पिता सत्ता का प्रयोग करता है, लेकिन ये ये जो तीनों जगह सत्ता का प्रयोग किया जा रहा है वह राज्य या शासन के संचालन में जिस सत्ता का प्रयोग किया जाता है उससे अलग है। क्यों? क्योंकि अरस्तु कह रहे हैं कि सारे संबंध सत्ता में समा जाते हैं। मतलब राजनीति विज्ञान के अंतर्गत जिस सत्ता का प्रयोग किया जाता है इस सत्ता के अंतर्गत सारे संबंध समाहित हो जाते हैं। परंतु इसी ही बात को दूसरे रूप में कहते हुए अरस्तु ने यह भी स्पष्ट कर दिया कि नहीं, राज्य में जिस सत्ता शब्द का प्रयोग किया जाता है, परिवार में जिस सत्ता शब्द का प्रयोग किया जा रहा है उससे अलग है, उससे अलग है ये सत्ता। ठीक है। इसके बाद में सातवां है प्राचीन यूनान में राजनीति का प्रयोग क्षेत्र तो अरस्तु के समय में राजनीति का प्रयोग क्षेत्र तो विस्तृत था, राजनीति का प्रयोग क्षेत्र तो बहुत ज़्यादा व्यापक था, विस्तृत था, परंतु राजनीति से जुड़े हुए लोगों की संख्या कम थी। मतलब अरस्तु के ज़माने में यूनान के अंतर्गत देखा जाए तो राजनीति का प्रयोग क्षेत्र तो बहुत विस्तृत था। क्यों? क्योंकि राजनीति के दायरे में सब कुछ आ जाता था। अरस्तु के समय में राज्य और समाज में अंतर नहीं माना जाता था, इसलिए राज्य के नियमन में, राज्य के नियंत्रण में सब कुछ आ जाता था, ये माना जाता था। लेकिन लेकिन अगर हम देखें, परंतु राजनीति से जुड़े हुए लोगों की संख्या बहुत कम थी, राजनीति में भाग लेने वाले लोगों की संख्या बहुत कम थी, क्योंकि उस समय हम कहेंगे कि अरस्तु ने साफ कहा था कि जो नागरिक होते हैं, जो नागरिक होते हैं वही राजनीति में भाग लेते हैं। मतलब जो राजनीति में भाग लेते हैं, जो शासन में भाग लेते हैं, उनको नागरिक की संज्ञा दी है। बाकी जैसे दास हैं, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, वृद्ध हैं, इनको राजनीति में भाग लेने का अधिकार नहीं दिया था। ये मैं नागरिकता जब समझाऊंगा, दासता नागरिकता का सिद्धांत जब समझाऊंगा तब आपको बता दिया जाएगा, ये सेंटेंस आगे स्पष्ट हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट बात है परिवार और राज्य में प्रयुक्त सत्ता के स्वरूप में अंतर। अब ज़रा ध्यान दें, यहाँ स्पष्ट कर रहे हैं हम कि एक तरफ तो अरस्तु कह रहे हैं कि भाई राजनीति शास्त्र या सत्ता सबका नियमन करता है, लेकिन फिर भी अरस्तु परिवार और राज्य में प्रयुक्त सत्ता के स्वरूप में अंतर मानता है। इसका कहना है कि भाई परिवार के अंतर्गत जिस सत्ता का प्रयोग किया जाता है वो परिवार तक सीमित है, जबकि राज्य में जो सत्ता का प्रयोग किया जाता है वो पूरे राज्य के ऊपर लागू होता है।
परंतु आधुनिक युग में राजनीति को मनुष्य के सामाजिक जीवन की एक विशेष गतिविधि के रूप में देखा जाता है। अब जरा ध्यान दें, लेकिन आधुनिक युग में राजनीति को मनुष्य के सामाजिक जीवन की एक विशेष गतिविधि के रूप में, विशेष गतिविधि के रूप में देखा जाता है। और आज स्वायत्तता की मांग की जाती है। मतलब आज देखा जाए तो जैसे शिक्षा की बात की जाती है तो शिक्षा की स्वायत्तता की बात की जा रही है कि भाई राजनीति से इसको बिल्कुल अलग कर दिया जाए। तो आज वास्तविक रूप में देखा जाए तो अरस्तु के समय में जिस रूप में राजनीति का प्रयोग किया जाता था, जिस रूप में सत्ता शब्द का प्रयोग किया जाता था, आधुनिक समय में उस रूप में उसका प्रयोग नहीं किया जा सकता, क्योंकि आज तो राजनीति के दायरे से बहुत कुछ अलग हटना चाह रहा है। जैसे आपने सुना होगा कि भाई शिक्षा का धीरे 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 निजीकरण किया जा रहा है, अन्य क्षेत्रों का भी धीरे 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 निजीकरण किया जा रहा है, मतलब राजनीति से अलग किया जा रहा है उनको। जबकि हम कहेंगे अरस्तु ने तो जो है राजनीति के दायरे में, सत्ता के दायरे में सब कुछ ले लिया था, तो आज इस अवधारणा को उस रूप में लागू नहीं किया जा सकता। इसीलिए मैंने लास्ट में लिखा है अरस्तु की राजनीतिक सत्ता की अवधारणा आज उपयुक्त नहीं। मतलब अरस्तु की जो राजनीतिक सत्ता की अवधारणा है वो आज उपयुक्त नहीं है, क्योंकि अरस्तु ने अपनी राजनीतिक सत्ता की अवधारणा में ये कह दिया है कि सब कुछ राजनीतिक सत्ता के अधीन आ जाता है, लेकिन आधुनिक समय में राजनीति से स्वायत्तता की बात की जा रही है, निजीकरण की बात की जा रही है। इसलिए जिस राजनीतिक सत्ता शब्दावली का प्रयोग अरस्तु ने किया है उस रूप में आधुनिक समय में नहीं किया जा सकता। हाँ हाँ इतना जरूर कहा जाएगा कि अरस्तु ने राजनीति विज्ञान को जो सर्वोच्च विज्ञान की जो परम विद्या की संज्ञा दी है, ये पूर्णतया सत्य है। क्यों? क्योंकि अंतिम रूप में यदि ये देखा जाए तो हमारा जो साध्य है वो क्या है? सतजीवन की प्राप्ति, अच्छे जीवन की प्राप्ति। मैं तो ये कहूँगा अगर, अगर आप देखें तो आज व्यवहारवाद, उत्तर व्यवहार जब हम अध्ययन करते हैं तो उत्तर व्यवहारवाद के अंतर्गत ये बात कह दी जाती है, क्या कह दी जाती है कि भाई राजनीति विज्ञान का जो ध्येय है वो क्या है? अच्छे जीवन की प्राप्ति। और फिर लास्ट में कह दिया जाता है कि सारे सामाजिक विज्ञानों का ध्येय भी क्या है, है? मानव जीवन को अच्छे से अच्छे बनाना, अच्छे जीवन की प्राप्ति। और फिर अंत में ये कह दिया गया कि जितने भी विज्ञान हैं उन सबका भी ध्येय एक ही है, क्या है? अच्छे जीवन की प्राप्ति। इसलिए अरस्तु ने जो कहा बिल्कुल सही कहा है कि राजनीति विज्ञान का जो साध्य है वो सदजीवन की प्राप्ति है, और सारे विषय इस सदजीवन, इस अच्छे जीवन, इस गुड लाइफ की प्राप्ति के साधन हैं। अतः अरस्तु ने ये कहा कि राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान है, राजनीति विज्ञान एक परम विद्या है, ये सत्य ही है। इसलिए अंत में आप कहेंगे कि अरस्तु ने कहा है कि राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान या एक सर्वोच्च विज्ञान master science या परम विद्या है। फिर से अरस्तु ने कहा है कि राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान, अंग्रेजी में बोलेंगे master science या परम विद्या, अंग्रेजी में बोलेंगे master art, परम विद्या है। अर्थात अरस्तु ने कहा है कि राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान है, एक परम विद्या है। Political science is a political science is a लिखे political science is a master science, political science is a master art. Yes, तो मुझे विश्वास है आप ये बात अच्छे से समझ गए होंगे कि राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान है, राजनीति विज्ञान एक परम विद्या है और आज के बाद में आप राजनीति विज्ञान विषय को बड़ी गंभीरता से समझने का प्रयास करेंगे। ओके बेटा, yes, thank you very much, thank you very much.